2008 मालेगांव ब्लास्ट केस की आरोपी प्रज्ञा ठाकुर के बयान पर शहीद हेमंत करकरे की बेटी ने प्रतिक्रिया दी है। करकरे की बेटी जुई ने कहा कि उनके पिता कहा करते थे कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता है और कोई भी धर्म हत्या करना नहीं सिखाता है। दरअसल भोपाल से भाजपा के उम्मीदवार बनी प्रज्ञा ठाकुर ने शहीद हेमंत करकरे पर शर्मनाक बयान दिया था, जिसकी हर तरफ़ निंदा की गई थी। उन्होंने कहा था कि करकरे उनके श्राप से मरे। अंग्रेज़ी अखबार द इंडियन एक्सप्रेस को दिए इंटरव्यू में नफरत के खिलाफ बोलते हुए जुई ने ये कहा है कि उन्होंने सोशल मीडिया पर प्रज्ञा ठाकुर के बयानों को देखा था। उन्होंने कई लोगों की प्रतिक्रिया भी पढ़ी थी, क्योंकि हेमंत करकरे उनके पिता हैं, इसकी वजह से नहीं बल्कि शहीदों का हमेशा सम्मान किया जाना चाहिए। इंटरव्यू में जुई ने अपने पिता के बारे में आगे कहा कि वो एक सीधे साधे व्यक्ति थे, चाहे नशीली दवाओं को खत्म करने या नक्सलियों से लड़ने का मामला हो, वो जमीनी स्तर की हकीकत में विश्वास रख करते थे। नक्सलवाद के खिलाफ उनका मानना था कि गोलियों से समस्या कभी खत्म नहीं होगी। जुई ने कहा कि उन्होंने हमें सिखाया कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं है, कोई भी धर्म किसी को भी एक दूसरे को मारना नहीं सिखाता है। यह एक विचारधारा है जिसे हराना है। वो अपनी वर्दी से प्यार करते थे। वो बस इतना ही चाहती है कि हर कोई उनके पिता की शहादत को याद रखे।